ओम शान्ती, साथ फरवरी 2023, शिबाबा के मधुर महावाक्य, मीठे बच्चे, इस समय तुम्हे निराकारी मत मिल रही है, गीता शास्त्र निराकारी मत का शास्त्र है, साकारी मत का नहीं, यह बात सिध्ध करो. रश्न, कौन सी गुख्य बात बड़ी युक्ती से फर्स्ट क्लास बच्चे ही समझा सकते हैं, उत्तर. यह ब्रहमा ही श्री कृष्ण बनते हैं, ब्रहमा को प्रजापिता कहेंगे, श्री कृष्ण को नहीं, निराकार भगवान ने ब्रहमा मुक से ब्रहमान रचे हैं, श्री कृष्ण तो चोटा बच्चा है, गीता का भगवान निराकार परमात्मा है, श्री कृष्ण की आत्म पुरुशार्थ करके यह प्रालब्ध पाई, यह पहुत कुख्य बात है, जो फर्स क्लास बच्चे ही युक्ती से समझा सकते हैं, बीस नाखून का जोर देकर यह बात सिध्ध करो, तब सर्विस की सभलता होगी, आज का गीत, कौन आया मेरे मन के द्वारे, ओम शान्ती, बच्चों ने सुना, यह आँख नहीं जान सकती है, किसको? भगवान को, यह आँखे श्रीकृष्ण को तो जान सकती है, बाकी भगवान को नहीं जान सकती, आत्म ही परमात्मा को जान सकती है, आत्मा मानती है, कि हमारा परमपिता परमात्मा निराकार है, निराकार होने कारण इन आखों से ना देखने कारण इतनी याद नहीं ठहरती ये निराकार बाप, निराकारी बच्चों अर्थात आत्माओं को कहते हैं तुमको निराकारी मत मिलती है गीता शास्त्र है ही निराकारी मत का, साकारी मत का नहीं गीता धर्म शास्त्र है न? इसलामियों आदी का भी धर्म शास्त्र है. इबराहिम ने उच्चारा, बुध ने, क्राइस्ट ने उच्चारा, उन्हों के तो चित्र है. गीता जो सर्व शास्त्र मैश्य रौमानी है, उसके लिए मनुश्यों ने श्री कृष्ण का चित्र दिखा दिया है, फ्रन्तु बाप समझाते हैं, यह रौंग है, गीता मैंने उच्चारी, मैंने राज्योक सिखलाया और स्वर्ग की स्थापना की है, मैं हूँ निराकार पर परमपिता परमात्मा, मैं तुम सर्वात्माओं का बाप, मनुश्य सृष्टी का बीज रूप हूँ, मुझे ही व्रिक्षपती कहा जाता है, श्री कृष्ण को व्रिक्षपती नहीं कहेंगे, परमपिता परमात्मा ही मनुश्य सृष्टी का बीज रूप क्रियेटर है, श श्री कृश्न को कोई सभी का परमात्मा नहीं कह सकते। बाप कहते हैं मैं पांच हजार वर्ष के बाद कल्ब के संगम बराता हूं। मैं साले सृष्टी का बाप हूं। मुझे ही गॉड फादर कहते हैं। श्री कृष्न का नाम देने से परमपिता परमात्मा को जान नहीं सकते, ये बड़ी भारी भूल कर दी है, गीता द्वारा आदी सनातन देवी देवता धर्म मैंने ही स्थापन किया है, मुझे शिव वा रुद्र भगवान कहा जाता है, और कोई भी सुक्ष्म देवता को वा म परमात्मा नहीं कहा जाता, कहा जाता है परमात्मा एक है, भगवान वाच भी है, तो जरूर भगवान आया होगा, और आकर के राज-योग सिखाया है, बाप कहते हैं कल्प पहले भी मैंने, तुम बच्चों को कहा था, श्री कृष्न कभी भी बच्चे बच्चे नहीं कह सक परमपिता परमात्मा ही सब को बच्चे कहते हैं। ब्रहमा मुख द्वारा ब्रहमन ब्रामनियां रचता हूं। ये ब्रहमा ही शुरिक प्रश्न बनता है। ये कितनी गोख्यबात है। ये समझाने में बड़ी युक्ती चाहिए। फर्स्ट क्लास बच्चियां ही समझा सकेंगी। बाप कहते हैं बहुत अच्छा बच्चा वा बच्ची हो जो सिध्ध करे कि गीता का भगवान निराकार परमात्मा है। जिसने गीता रची उसने ही बच्चों को राजयोग सिखाया और स्वर्ग रचा। जरूर उंचे ते उंचा बाप ही राजयोग सिखाएगा। श्री कृष्ण ने तो प्रालब्ध पाई है, प्रालब्ध देने वाला है परमपिता परमात्मा, श्री कृष्ण है उनका बच्चा, श्री कृष्ण की आत्मा ने पुरुशार्थ किया और प्रालब्ध पाई, पुरुशार्थ कराने वाले को उड़ा कर, पुरुशार्थ कर प्रालप्थ पाने वाले का नाम रख, गीता को खंडन कर दिया है, सर्विस को बढ़ाने के लिए बच्चों को बीस नाखोन का जोर देना चाहिए, गीता किसने उच्चारी, गीता द्वारा कौन सा धर्म किसने स्थापन किया, इस ही बात से तुम अच्छी डीटी जीत पहन स सकते हो, परम पिता परमात्मा द्वारा, स्वर्ग के मालिक बनते हैं, न कि श्री कृष्ण द्वारा, तो इस बात पर मेहनत करनी है, सब शास्त रहें गीता के बच्चे, तो बच्चों से कभी वर्सा मिल नहीं सकता, वर्सा तो जरूर बाप ही देंगे, काका, चाचा, माम गुरू आदी, कोई से भी वर्सा नहीं मिलता है, बेहत के बाप से ही, बेहत का वर्सा मिलता है, यह लिखत ऐसी साफ कर लिखनी है, कि समझ जाएं, तो बरोबर गीता खंडन की है, गीता को डिफेम किया है, इसलिए भारत कंगाल बन गया है, कौडी तुल्य बन गया है, ऐ ऐसी लिखत लिखो, भारत को स्वर्ग बनाने वाला कौन है, स्वर्ग कहां है, कल्यू के बाद सत्युख होगा, तो उनकी स्थापना जरूर संगम पर होनी चाहिए, शिव भगवान वाच, मैं कल्प कल्प संगम पर पावन दुनिया बनाने आता हूँ, ऐसे सिध्ध करो ज गीता के भगवान को जो समझ जाएंगे, वही आकर फूल चढ़ाएंगे, सभी नहीं चढ़ाएंगे, जो समझ गए, वे फूल बन बली चढ़ जाएंगे, बाबा को कोई फूल देते हैं, तो बाबा कहते हैं, मुझे ऐसे फूल अर्थात बच्चे चाहिए, कांटे मेरे प पबुल के कांटों को फूल बनाने वाला मुझे ही कहते हैं, श्री कृष्ण तो स्वयम फूल है, वह है गार्डन ओफ अल्ला, ये है डेविल फॉरेस्ट, इनको फिर डीटी गार्डन बाब बनाता है, तुम ही नई दुनिया के मालिक बनते हो, लक्ष्मी नारायन की डीट नहीं कहेंगे, ये प्राहमन कुल है, परम पिता, परमात्मा ने ब्रहमा द्वारा प्रजा रची है, इसलिए इनको प्रजा पिता कहा जाता है, श्री बाबा को वा श्री कृष्ण को प्रजा पिता नहीं कहेंगे, ये तो कृष्ण पर कलंग लगाए हैं, कि 16,108 रानिया ये तो प्रजापिता ब्रह्मा ने इतने बच्चे और बच्चियां पैदा की हैं। ज्यान का साकर है ही एक परमपिता परमात्मा। पाप का दंड धर्मराज देते हैं। प्रेजिडेंट को भी बड़े से बड़ा जज कसम देंगे। के लिए राज्य भाग्य देते हैं। वहां कस्म उठाने की बात नहीं है। ये मनुष्य स्रिष्टी रूपी व्रिक्ष है, कोई जंगली व्रिक्ष नहीं है। परमपिता परमात्मा को व्रिक्षपती कहा जाता है। श्री कृष्न इस व्रिक्ष का रास नहीं बता सकते। व प्रिक्रिश्न, मुख्य धर्म शास्त्र हैं चार, बाकी सब हैं दंत कथाएं, पहला पहला धर्म कौन सा स्थापन हुआ और किस के द्वारा, स्वर्ग में था देवी देवता धर्म, तो जरूर वह बाप ही रचेगा, बाप पुरानी दुनिया से लिपरेट करते हैं, क्यूं साधारन आदमी कोई वर्षा दे नहीं सकता, बच्चों को सर्व प्राप्ति कराने वाला है ही बाप, बेहत का बाप ही स्वर्ग का मालिक बनाते हैं, ऐसी ऐसी टेम्टेशन देनी है, जैसे शिकारी लोग को इसे शिकार कराते हैं तो सारी तैयारी कर शिकार सामने लाकर उनसे शिकार कराते हैं यहां शिकार कराना है माताओं से बाप कहते हैं शिकार माताओं के आगे ले आना है माताए बहुत है नाम एक का बाला हो जाता है तुम शक्ती सेना हो शक्ती डानेस्टी नहीं कहेंगे शक्ती सेना की मुख्य है जगदंबा, काली, सरस्वती, बाकी चंडी का आदी उल्टे नाम भी बहुत रख दिये हैं। तो तुम बच्चों को ऐसी बातों पर क्लियर करना है कि उंचे ते उंचा भगवान, फिर ब्रहमा विश्नु शंकर, प्रचा पिता ब्रहमा की बेटी है सरस्वती, उनको गौड़िस ओफ नौलेज कहते हैं, तो ज़रूर उनके बच्चों को भी गौड़िस ओफ नौलेज कह अंत में विजय तु तुम्हारी होने वाली है, कोई-कोई गीता से वेदों का मान ज्यादा रखते हैं, तो भी गीता का प्रचार ज्यादा है, बाप कहते हैं, मैं आता हूं संगम युग पर, श्री कृष्न का चित्र है ही सत युग का, फिर चोरासी जन्मों में रूप बन सकते हैं, जो परमपिता परमात्मा आकर आत्मा को ज्यान देवे, परमपिता परमात्मा है ज्यान का सागर, उन द्वारा तुम ज्यानी तु आत्मा बनते हो, बाकी सब हैं भक्त तु आत्मा, बाप कहते हैं मुझे ज्यानी तु आत्मा प्रिय लगते हैं, महिमा सारी ग जाता है ये तो बाप से योग लगाना है ध्यान में जाने से कोई भी फाइदा नहीं है बाप कहते हैं मैंने राज योग सिखाया था श्री कृष्ण को ये प्रालब्ध मैंने ही दी थी जरूर अगले जन्म में पुरुशार्थ किया होगा सारी सूर्यवंशी राजधानी ने मेरे द्वारा ही प्रालब्ध पाई है दिलवाडा मंदिर का कॉंट्रास्ट भी ऐसे लिखो जो पढ़ने से ही मनुष्यों को जट तीर लग जाए फॉम भी भराना है कि बेहत का बाप ग्यान का सागर है पहुत मीठा है हमको राज योग सि प्यारा ऐसे बाप की महिमा करने से बुद्धी में लव आएगा बाप सम्मुखा कर जन्म दे तब तो लव होगा ना तुमको जन्म दिया है तब तो लव हुआ है बाप कहने से ही स्वर्ग याद आता है बाबा स्वर्ग की स्थापना करते हैं हम उनसे वर्सा ले रहे हैं विश्वास करो या ना करो, बेहत का बाप तु सभी का बाप है, उनसे जरूर स्वर्ग का वर्सा मिलेगा, बाप है ही नई दुनिया का रचैता, तु जरूर नई दुनिया का वर्सा देगा, अच्छा, मीठे मीठे सिकिलधे बच्चों प्रती मात पिता, बाप दादा का याद, प्यार और गोड मॉर्निंग, रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते, हम रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दादा को याद, प्यार, गोड मॉर्निंग, नमस्ते और शुक्रिया, धा के लिए मुख्यसार पहला पॉइंट बाप का प्रिय बनने के लिए बुधि में ज्ञान को धारण कर ज्ञानी द्वात्मा बनना है बाप से योग लगाना है ध्यान की आश नहीं रखनी है दूसरा माताओं को आगे रख उनका नाम बढ़ाना है अथौरिटी से गीता के भग गवान को सिध करना है बीस नाखोन के जोर से सर्विस को बढ़ाना है वरदान श्रेष्ठ जीवन की समरिती द्वारा विशाल स्टेज पर विशेश पार्ट बजाने वाले हीरो पार्ट धारी भव स्पश्टिकरन ब्रहमा बाप ने आप बच्चों को देव्य जन्म देते ह पवित्र भव योगी भव का वरदान दिया जन्म देही बड़ी मां के रूप में पवित्रता के प्यार से पालना की सदा खुश्यों के जूले में जुलाया सर्व गौन मूर्थ ज्यान मूर्थ सुक शान्ति स्वरूप बनने की हर रोज लोरी दी ऐसे मात पिता के मा कुमार कुमारी है इस जीवन के महत्व को समरिती में रख विश्व की विशाल स्टेज पर विशेश पार्ट हीरो पार्ट बचाओ स्लोगन बिंदू शब्द के महत्व को जान बिंदू बन बिंदू बाप को याद करना ही योगी बनना है ओम शान्ति मातेश्वरी जी के अनमोल महावाक्य पहले पहले ये जानना सरोरी है कि अपना असली लक्ष क्या है वो भी अच्छी तरह से बुद्धी में धारन करना है तभी पोर नरीती से उस लक्ष में उपस्थित हो सकेंगे अपना असली लक्ष है मैं आत्मा उस परमात्मा की संतान हो असल में करमाती थों फिर अपने आपको भोलने से कर्म बंधन में आ गई अब फिर से वो याद आने से इस इश्वर्य योग में रहने से अपनी किये हुए वी कर्म विनाश कर रहे है तो अपना लक्ष हुआ, मैं आत्मा परमात्मा की संतान हूँ, बाकी कोई अपने को हम सो देवता समझ, उस लक्ष में स्थित रहेंगे, तो फिर जो परमात्मा की शक्ती है, वो मिल नहीं सकेगी, और ना फिर तुम्हारे विकर्म विनाश होंगे, अब यह तो अपने को फु ज्यान है, मैं आत्मा परमात्मा की संतान, कर्मातीत हो, विश्व में जाकर जीवन मुक्त देवी देवता पद पाएंगे, इस लक्ष में रहने से वह ताकत मिल जाती है, अब यह जो मनुष्य चाहते हैं, हमको सुख, शांती, पवित्तरता चाहिए, वो भी जब पोन होगा, तब ही प्राप्थ होगे, बाकी देवता पद तो अपनी भविश्य प्रालप्थ है, अपना पुरुशार्थ अलग है, और अपनी प्रालप्थ भी अलग है, लक्ष भी अलग है, अपने को इस लक्ष में नहीं रहना है, कि मैं पवित्र आत्मा आखरीन परमात्मा बन जाओंगी, नहीं, प्रम्तो हम को परमात्मा के साथ योग लगाए पवित्र आत्मा बनना है, बाकी आत्मा को कोई परमात्मा नहीं बनना है। दूसरा, इस अविनाशी ईश्वर्य ग्यान पर अनेक नाम धरे गए हैं, अर्थात रखे गए हैं, कोई इस ग्यान को अमरित भी कहते हैं, कोई ग्यान को अंजन भी कहते हैं, गुरु नानक ने कहा ग्यान अंजन गुरु दिया, कोई ने फिर ग्यान वर्षा भी कहा है, जो भी तमो प्रधान मनुष्य हैं, उस्वतो गुणी मनुष्य बन जाते हैं, और ज्ञान अंजन से अंधियारा मिठ जाता है। इस ही ज्ञान को फिर अमृत भी कहते हैं, जिससे जो मनुष्य पांच विकारों की अगनी में जल रहे हैं, उससे ठंडे हो जाते हैं। देखो गीता में परमात्मा साफ कहता है, कामेशू, क्रोधेशू, उसमें भी पहला मुख्य है काम, जो ही पांच विकारों में मुख्य बीज है, बीज होने से फिर क्रोध, लोब, मोह, आंकारादी, जाड पैदा होता है, उससे मनुष्यों की बुध्धी भरष्ट हो जाती ह अब उस ही बुध्धी में ग्यान की धारणा होती है, जब ग्यान की धारणा पूर्ण बुध्धी में हो जाती है, तब ही विकारों का बीज खत्म हो जाता है, बाकि सन्यासी तो समझते हैं, विकारों को वर्ष करना बड़ी कठिन बात है, अब ये ग्यान तो सन्यासियों म मर्यादा में रहो परन्त असुल मर्यादा कौन से थी वो मर्यादा तो आजकल ठूट गई है कहां वो सत्यूगी त्रेता यूगी देवी देवताओं की मर्यादा जो ग्रहस्त में रहकर कैसे निर्विकारी प्रविती में रहते थे अब वो सच्ची मर्यादा कहा है आजकल तो उल्टी विकारी मर्यादा पालन कर रहे हैं एक दो को ऐसे ही सिखलाते हैं कि मर्यादा में चलो मनुष्य का पहला क्या फर्स है वो तो कोई नहीं जानदा बस इतना ही प्रचार करते हैं कि मर्यादा में रहो, मगर इतना भी नहीं जानते कि मनुशी की पहली मर्यादा कौन सी है, मनुशी की पहली मर्यादा है, निर्विकारी बनना, अगर कोई से ऐसा पूछा जाए, तुम इस मर्यादा में रहते हो, तो कह देते हैं, आजकल इस कल्यू की स्रिष्टी में निर्विकारी होने क की हिम्मत नहीं है अब मुख से कहना कि मर्यादा में रहो निर्विकारी बनो इससे तो कोई निर्विकारी बन नहीं सकता निर्विकारी बनने के लिए पहले इस ज्ञान तलवार से इन पांच विकारों के बीच को खत्म करना तब ही विकर्म भस्म हो सकेगा अच्छा ओम शां प्रोट्टी